हाउर फिक्स वान प्लस नॉट हेटफोन जेक नॉट कनेक्टेट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों तो अगर आप सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लस के दिवाइस में हेटफ तो दोस्तों कैसे आपको प्रॉब्लम सॉल्फ करना है यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ वीडियो को आन तक देखे जो भी सॉलूशन होगा उसको फोलो कीजिए आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो वीडियो शूरू करने से पहले मेक श दोस्तों वीडियो शूरू करते हैं सबसे पहले आपको करना क्या है आप दोस्तों आपने मोबाइल को रिश्टार्ट कीजिए हेटफोन के जैक को दुबारा से प्लग करके देखे उसके बार प्रॉब्लम सॉल्फ होते तो ठीक है अगर नहीं होते तो दोस्तों आप एक ए से कार्ट को आप इजेक किजिए करने के बाद अच्छे से प्लेस करके देखिए ठीक है तो उसके बाद दोस्तों अगर काम कर जाते प्रॉलम सोल्फ हो जाता तो ठीक ए एगर को नीक propor काणजाना है लेकिन दोस्तों ये एक प्रग क्यों करना है से कि आइंक तो इस तरी कर одно मोबाइल मिस बेव करते हैं ठीक है तो यह चीज़ आप यहाँ पर फोलो कर सकते हैं और दोस्तों यहां पर अगर आपका प्रावलम अभी भी सॉल्ट नहीं हो तो मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट करने के बाद देखें सुल्फ हो जागा प्रॉब्लम अगर इससे फिक्स हो जाते है प्रॉब्लम तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको जो है दूसरे हेटफोन ट्राइ करके देखना होगा क्यूंकि आपका जो हेटफोन करने के बाद दोस्तों सॉल्फ हो जाना चाहिए प्रॉब्लम अगर फिक्स हो जाते हैं तो ठीक है अगर नहीं होते तो हड़वेर लिए इस्यू हो सकते हैं क्यूंकि हीटफोन का जो प्लग होते हैं वो दोस्तों हाडवेर ली खराब हो जाते कभी कबार ठीक है तो आपको वो किसी भी technician के पास जाके fix कर लेना है उसके बाद आपका headphone jack आसानी से कम कर जाएगा तो यह था दोस्तों कुछ solutions आपके headphone jack not connected problem के solution उमीड करते हैं आपको यह वीडियो पसे नहीं होगा आज के लिए बस इतने ही तेंक्स वाचिंग हाँ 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 फिक्स वान प्लास नोट सी एड़ फोन जैक नोट कनेक्टेट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सो अगर आप सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास के दिव आपका जो हेड़ फोन जैक है वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है तो दोस्तों कैसे आपको प्रॉब्लम सॉल्फ करना है यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ वीडियो को आन तक देखे जो भी सॉलुशन होगा उसको फोलो कीजिए आपका प्रॉब्लम तो वीडियो शुरू करने से पहले मेक शूर चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकून को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले आपको करना क्या आए आप दोस्तों अपने मोबाइल को रिश्टार्ट कीजिए हेटफोन के जैक को दुबारा से प्लग करके देखें उसके बार प्रॉब्लम सॉल्फ होते तो ठीक है अगर नहीं होते तो दोस्तों आप एक एरबाट लेके अपना जो हेटफोन का प्लग होते हैं उसको थोड़ा साफ करके देख सकते हैं क्योंकि दोस्तों कई बर कच्रे वगरे चले जाने से इस तरह के प्रॉब्लम भी हो जाते हैं ठीक है तो आप साफ करके देखें और फॉर इसके वह अपने मोबाइल के सीम कार्ट को आप इजएक कि आपया अक्छे से टि democrats और तो उसके बाद दोस्तों अंगर कार सते प्रादमा प्रॉब्लम हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं होते तो आपको नेक सोलीशन जाना है लेकिन दोस्तों यह solution आपको क्यों करना है SIM card यहाँ पर इजेक और insert क्योंकि दोस्तों कई बार अगर SIM misplace होते हैं तो इस तरह केगा mobile misbehave करते हैं ठीक है दो सेकंड क्लिक करकर रखना है और ok कर देना है जैसे ok करेगा दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा ठीक है तो mobile safe mode पर reboot करने का बाद देखें solve हो जाएगा problem अगर इससे fix हो जाते है problem तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको जो है दूसरे headphone try करके देखना होगा क्योंकि आपका जो headphone है उसमें कुछ भी टूटा हुआ है खराबी है तो problem हो सकते हैं तो next headphone डूसरा try करके देखें अगर उसमें भी सेम प्रॉब्लम है तो mobile software को एक दफ़ा अपडेट करके देखना mobile software अपडेट करने के बाद दोस्तों solve हो जाना चाहिए problem अगर fix हो जाते है तो ठीक है अग आपका headphone jack आसानी से कम कर जाएगा तो यह था दोस्तों कुछ solutions आपके headphone jack not connected problem के solution उमीड करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा आज के लिए बस इतना ही thanks for watching